तो आज किस वीडियो माज़ आप लोगो बताने बलाओ, दोस्तों अगर आप भी अपने अधार कार्ड में मोबाइल नमर को चेंज करना चाहते हैं, या फिर अगर आपके घर में कोई 5 साथ से कम का बच्चा है और आप उसका नया अधार कार्ड बनवाना चाहते हैं, तो दो दोस्तों घर बैठे आप इस सब कुछ कैसे कर सकते हैं आज की इस वीडियो में इसका कम्प्रीट प्रसेस बताने बाला हूं उससे पर मेरा नाम जाए मेरा नाम है विनोध राज सभीका स्वागत है संध्याट एक यूट्यूब चैनल में और दोस्तों एक और चोटी और यहांद दोस्तों मैंने इंडिया पोश्ट की वेब साइट को आपन किया है दोस्तना इसका लिक मैंने वीडियो के डिसीच से में दे दिया है जैसे दोस्तों आपके सामने कुछी तरगे एक पेर हुत खळकर आ जाके आपको आपको पर बेसिक डिटेल्स भढ़ना पड करने के बाद अगर आपके पास email address हो तो email address पूर ढाल सकते हैं और इसके बास जो भी आपके पस mobile है वह mobile नमर आपक बहुत चाहिए करने के बाद करना है को इससा भी नमर आप डाल सकते हैं इसके बास select service प्लिक करना है तो यहाप मिलेगा आइ-पी-पी भी अधार सर्विस्टिक एक है तो दोस्तो आपको इस पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद यहाप पर नीचे मिलेगा request OTP पे आपको click करना है जैसे दोस्तों आप request OTP पे click करेंगे तो दोस्तों आप जो भी यहाँ पे mobile नमर दिया रहेंगे उस पे एक OTP जाएगा ठीक है तो उस OTP के यहाँ पे enter OTP में आपको उस OTP के आपको यहाँ पे fill up कर देना अगर OTP नहीं आता है तो आपको दो मेंटे तक वेट करना है दो मेंटे वेट करने के बाद तो एक recent OTP कर देना ठीक है तो मेरा OTP आ चुका है मैं OTP fill up कर चुका है इसके बाद confirm service request पे आपको click कर देना है जैसे दोस्तों आप इस पे click करते हैं नमर डाल करके और यहां पे आपको फेच पे आपको click कर देना है जैसे दोस्तों आप फेच पे click करेंगे तो दोस्तों आपको यहां पे देखने को मिलेगा status pending दिया गया है ठीक है तो दोस्तों इस प्रकास से दोस्तों जोकि आप अपने अधार कार्ड में mobile number, address या फिर जोकी कुछ भी अगर changes करना चाहते हैं तो दोस्तों घर बैठे आप कर सकते हैं और अगर आपके घर में किस कोई बच्चा है अगर उसका अधार कार्ड बनवाना चाहते हैं अपके दोस्तों किसी बच्चे का अधार कार्ड बनवाना चाहते हैं कैसे बना सकते हैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों ये वीडियो अच्छा लगए वीडियो अच्छा लगए लाइक कीजिएगा और दोस्तों फिर भी कोई सवाल ये सुझा वायत कमेंट जरूर कीजिएगा मैं आपकेर कमेंट कर इपलाई जरूर दूँगा मिलते हैं दोस्तों फिर किसी नई वीडियो में तब तक लिए नमस्का जैहिंद जैवार